चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और नई क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा a shopkeeper mark an article at a price such that after giving a discount of 20 25% the gain X if the cost price of the mark price of the article are 460 and 736 respectively, what is the value of X? यानी एग्जामिनर ने क्या कहा कि एक आर्टिकल का उसने आपका कॉस्ट प्राइस दे रखा है, कॉस्ट प्राइस दे रखा है 460 और उसका मार्क प्राइस यानी कि अंकित मूल्य दे रखा है 736। वो कह रहा है उस पर अगर 25% की डिस्काउंट देता है यानी छूट देता है तो उसे एक्स रुपीज़ का प्रॉफिट होता है। तो वो पूछ रहा है कि वो एक्स जो है वो कितना परसेंट है, प्रॉफिट परसेंटेज है वो कितना है, वो एग्जामिनर ने मुझसे पूछा है। तो चलिए आइए सॉल्व करते हैं। तो एग्जामिनर ने मुझे जो क्रय मूल्य दे रखा है वो कितना दे रखा है आपको चार सौ साठ रुपये दे रखा है, और उसका जो मार्क प्राइस दे रखा है यानी विक्रय मूल्य दे रखा है वो कितना दे रखा है आपका सात सौ छत्तीस रुपये दे रखा है। अब क्या कह रहा है वो मार्क प्राइस पे वो क्या कह रहा है डिस्काउंट दे रहा है, छूट दे रहा है, क्योंकि छूट तो मार्क प्राइस पे होती है कितनी 25%। तो इसे मैं पच्चीस बटे में अगर सौ लिखूंगा तो पच्चीस से पच्चीस के सौ यानी एक बटा चार, यानी कि चार रुपये अगर उसका अंकित मूल्य था, एक रुपये की छूट दे रहा है तो तीन बटे अगर चार करूंगा मैं उसका अंकित मूल्य का तो मेरे पास में क्या आ जाएगा सेलिंग प्राइस आएगा, यानी कि तीन बटे में आपका चार करूँगा तो चार से काटूंगा तो चार एकम चार होगा, चार अट्ठे बत्तीस होगा और चार अट्ठे बत्तीस होगा और चार चौक सोलह होगा। तीन से मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना हो जाएगा आपका चार तीन बारह, अट्ठारह अट्ठारह चौवन, चौवन और एक पचपन, यानी कि चार सौ साठ रुपये की चीज़ थी पाँच सौ बावन बेच दी। इन दोनों का डिफरेंस करूंगा तो कितना आएगा आपका नाइन्टी टू, नाइन्टी टू मेरे पास में प्रॉफिट होगा। कॉस्ट प्राइस कितना है छः सौ, सॉरी चार सौ साठ इंटू में हंड्रेड, तो मेरे पास प्रॉफिट परसेंटेज आएगा। इससे ये वैल्यू है, इसको ये दो पर जाएगा, यानी कि प्रॉफिट जो होगा टोटल उसे ट्वेंटी परसेंट का उसे क्या हो जाएगा आपका एक्चुअली में प्रॉफिट हो जाएगा, ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा। इसे एक बार लिख देता हूँ मैं आपका डिफरेंस कितना था आपका नाइन्टी टू, फोर सिक्सटी इंटू में अगर इसे मैं हंड्रेड करूँगा तो इससे मेरा ये वैल्यू कट जाएगा, इस पर मेरा ये दो पर जाएगा आपका, तो ट्वेंटी परसेंट का क्या हो जाएगा उससे प्रॉफिट हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए जो होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।